Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आपके लिए Reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूं। GROUP - D में बहुत मदद मिलेगी आपको इन प्रश्नों से और इसी आधार पर पूछे जाएंगे प्रश्न। अगर आपने Exam दे दिया है तो आप मैच करना, जिन बच्चों का होने वाला है उनका बहुत सारा मदद हो सकता है इन प्रश्नों से। ठीक है, तो पूरा वीडियो देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, डी ई का रिलेशन 10 से है तो एच आई का रिलेशन किस संख्या से होगा? भाई डी और ई का रिलेशन 10 से कैसे हो सकता है? अगर मैं इन अल्फ़ाबेट को नंबरिंग करूं तो मुझे ये पता है कि डी कितने नंबर पे आता है, 4 नंबर पे। 4 नंबर पे जैसे कैसे, जैसे ए है आपका, बी है, सी है और डी है, तो ये 1 पे आएगा, ये 2 पे आएगा, ये 3 पे आएगा, ये 4 पे आएगा, डी 4 पे आएगा नहीं आया। तो अल्फ़ाबेट कितने होते हैं आपको अच्छे से पता है कि ए टू जेड आपके कितने अल्फ़ाबेट होते हैं, ए टू जेड आपके टोटल 26 अल्फ़ाबेट होते हैं। ठीक है, 26 में कौन सा अल्फ़ाबेट कितने नंबर पे आता है ये आपको याद होना चाहिए अगर आप Exam की तैयारी कर रहे हैं तो। ठीक है, उसी तरीके से ये आपका ई कितने नंबर पे आता है, ये आता है 5 नंबर पे। और बनाना क्या आपको, इनसे 10 बनाना है, तो कैसे बनेगा? अब देखिए, अगर मैं यहाँ पर 4 और 5 को जोड़ूं तो 9 होता है और 9 में अपनी तरफ से 1 लगा दूंगा तो 10। ठीक है, इतना समझ में आया। चलिए इनको भी मैं नंबरिंग करूं। एच कितने नंबर पे आता है, 8 पे आता है। आई कितने पर आता है, 9 पे आता है। मैंने क्या किया, 4 और 5 को जोड़ा 9, 9 में 1 अपनी तरफ से जोड़ दिया 10। ठीक, 8 और 9 कितना हो जाएगा, 17, 17 में 1 अपनी तरफ से जोड़ दूंगा 18, लेकिन 18 ऑप्शन में नहीं है तो ये वाला तरीका नहीं लगेगा। क्या लगेगा, देखिए मैंने जोड़ा था अभी इनको, मैं क्या करूँगा, गुना कर दूँ तो 4 का मल्टीप्लाई 5 से करूँगा कितना हो जाएगा भाई, 20। 20 को अगर मैं 2 से डिवाइड कर दूँ कितनी बार में जाएगा, 10 बार में जाएगा, 10 मिल गया। दोनों का गुना किया, 8 नहीं 72 होता है। दोनों का गुना करके 2 से डिवाइड कर दिया तो यहाँ भी 2 से कर दूँ, कितनी बार में जाएगा भाई, 36 बार में जाएगा। तो यहाँ पर कितना जाएगा, 36 आ जाएगा। 36 दे रखा है सी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बात क्लियर हुई। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 5 है, 7 है, 25, 49, 125 क्वेश्चन मार्क। ठीक है, यहाँ पर आपको क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा ये बता देना है बस। ठीक है, देखिए कैसे बताएंगे, आप ध्यान से देखिए। यहाँ पर क्या है, 5, यहाँ पर 7, यहाँ पर 25, यहाँ पर 49, यहाँ पर 125 और बताना है यहाँ पर क्या आएगा। ठीक, देखिए आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर मैं क्या करूँ, 5 की पावर 1 करूँ तो 5 और 7 की पावर 1 करूँ तो 7, इतना समझ में आया। यहाँ पर मैं 5 की पावर 2 करूँ तो 25 और यहाँ मैं 7 की पावर 2 करूँ तो 49। पहले पावर 1 हुआ दोनों का, फिर पावर 2 हुआ दोनों का, अब पावर 3 हो जाएगा। 5 की पावर 3 करूँ तो 125 और 7 की पावर 3 करूँ तो कितना भाई, 7 की पावर 3 कितना होता है, 343 होता है कि नहीं होता, 343।
कैसे बना है ये प्रश्न आपकी समझ में आया? मेरे पास दो संख्या है पाँच और सात, मैंने पाँच की पावर एक रखी, फिर सात की पावर एक, ठीक है, फिर पाँच की पावर दो, सात की पावर दो, फिर सात पाँच की पावर तीन, फिर सात की पावर तीन, फिर पाँच की पावर चार, सात की पावर चार, इस तरीके से सीरीज चल रही है। तो मेरा इस प्रश्न का आंसर क्या आया? तीन सौ तैंतालीस आया, जो कि डी ऑप्शन में दिया गया है। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे इस प्रश्न को नहीं कर पाते, मुझे मालूम है। आज के बाद कभी भी इस तरीके का प्रश्न आए तो आप उसे करके आएंगे, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है छः, पच्चीस, बासठ, एक सौ तेईस, दो सौ चौदह और क्वेश्चन मार्क। पहले तो ये प्रश्न मैं आपको होमवर्क के लिए देना चाह रहा था, लेकिन मुझे लगा बच्चों को बहुत परेशानी होने वाली है, इसलिए अब मैं इसे आपको बताने वाला हूँ। यहाँ दे रखा है छः, पच्चीस, बासठ, एक सौ तेईस, दो सौ चौदह क्वेश्चन मार्क। रिलेशन बनाना है। छः कैसे बनेगा? अगर आप दो की पावर दो करें, दो की पावर दो करें तो चार, चार में दो जोड़ेंगे छः, ठीक है, छः बन गया। दो की पावर दो प्लस दो। मैं यहाँ पर अब क्या करूँ, पावर दो किया है, यहाँ पर मैं किसकी पावर दो करूँ, किसकी पावर दो करूँ, और फिर उसमें क्या करूँ, दो की पावर मैंने दो किया, यहाँ पर भी मैं किसकी पावर करूँ और दो को जोड़ूँ पच्चीस हो जाए, ऐसा नहीं होगा। पाँच की पावर, भाई पाँच की पावर दो करूँगा पच्चीस, लेकिन दो जोड़ूंगा तो सत्ताईस हो जाएगा ना, तो ऐसा नहीं है। दो की पावर दो रखने से आंसर नहीं मिलेगा, तो दो की पावर तीन रख लो, दो की पावर तीन, फिर क्या करेंगे उसमें से माइनस दो ही कर देंगे। दो की पावर तीन का मान आठ होता है और माइनस उसमें से दो कर देंगे तो छः हो जाएगा, ठीक है। पच्चीस बनाना है, दो की पावर तीन किया, तीन की पावर तीन कर दो, तीन की पावर तीन कर दो, उसमें से माइनस दो, तीन की पावर तीन का मान कितना होता है भाई, सत्ताईस होता है, सत्ताईस में से घटा दूंगा दो, पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। दो की पावर तीन किया, तीन की पावर तीन किया, अब चार की पावर तीन, और क्या करेंगे वही माइनस दो, चार की पावर तीन कितना चौंसठ, कर देंगे उसमें से माइनस दो, तो चौंसठ में से दो जाएगा बासठ, बासठ दिया गया है। चार के बाद आ जाओ पाँच की पावर दो माइनस का दो, पाँच की पावर दो, तीन दो तीन, भाई जब पावर तीन चल रही है सबकी तो पाँच की पावर भी तीन आएगी, तो पाँच की पावर तीन एक सौ पच्चीस माइनस कर दो दो, एक सौ पच्चीस में से दो जाएगा एक सौ तेईस और एक सौ तेईस दिया गया है। पाँच के बाद छः की पावर तीन माइनस का दो, छः की पावर तीन कितना होता है भाई दो सौ सोलह, माइनस कर देंगे दो, दो सौ सोलह में दो जाएगा दो सौ चौदह। छः के बाद किसकी बारी, सात की बारी, सात की पावर तीन माइनस कर देंगे दो, सात की पावर तीन का मान तीन सौ तैंतालीस और माइनस कर देंगे उसमें से दो, तीन सौ तैंतालीस में दो आएगा तीन सौ इकतालीस। ये आपका आंसर है जो कि बी ऑप्शन में दिया गया है। बात सभी को समझ में है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, और ये प्रश्न थोड़ा बड़ा भी है लेकिन ध्यान से समझेंगे। यदि एच आई डी ई बराबर चौदह सौ चालीस है तो डब्ल्यू आई डी ई क्या होगा? वही तरीका है। सबसे पहले तो आप इनको नंबरिंग करेंगे, जैसे कि एच कितने नंबर पे आता है, एच आता है भाई, देखिए सबसे पहले मैं इसको लिख लूँ, जैसे कि एच आई डी ई यही तो है, कितना है चौदह सौ चालीस के बराबर है।
एच को नंबरिंग करूं आठ पे आता है, आई को करूंगा नौ पे आएगा, डी को करूंगा चार पे आएगा, ई को करूंगा पाँच पे। अब यहाँ पर चौदह सौ चालीस से रिलेशन है, बहुत बड़ी संख्या, तो बड़ी संख्या पे कैसे पहुंचेंगे भाई, गुना करके पहुंचेंगे या फिर स्क्वायर या फिर क्यूब। तो गुना कर लेते हैं पहले हम उनका। आठ निम बहत्तर हो जाएगा भाई इनका गुना, चार पच्चे बीस हो जाएगा दोनों का गुना, इनका गुना हो गया, इनका हो गया, अब इनका कर लो। बहत्तर दूनी कितना होता है भाई, बहत्तर दूनी एक सौ चवालीस और एक ये जीरो है तो आपका चौदह सौ चालीस आ गया। वही यहाँ पर करना है, डब्ल्यू आई डी ई दिया गया है भाई, कितने के बराबर होगा नहीं पता। डब्ल्यू कितने पर आता है, तेईस पे आएगा, आई नौ पे आएगा, डी चार पे आएगा और ई पाँच पे आएगा। वही कर लो भाई पहले के जैसे, सबका गुना चार का गुना पाँच से कर दो, सीधा सीधा बीस हो गया, हो गया कि नहीं हो गया, सीधा सीधा बीस। अब नौ का तेईस का गुना कर दो सीधा सीधा, नौ त्रिक का सत्ताईस का सात, कैरी का दो, नौ दूने का अठारह, अठारह में कैरी का दो जोड़ूंगा बीस, मतलब दो सौ सात हो गया। इनका गुना बीस, इनका दो सौ सात, आपस में गुना कर दो भाई। अब दो सौ सात का गुना दो से करूंगा तो चार सौ चौदह हो जाएगा, कितना हो जाएगा भाई चार सौ चौदह, और एक ही जीरो आ जाएगा लास्ट में, तो इकतालीस चालीस आपका सही आंसर है जो कि सी ऑप्शन में है। आगे आपके प्रश्न का आंसर। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है नौ है सत्ताईस है क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क। जब प्रश्न में दो जगह लगातार क्वेश्चन मार्क आ जाए तो वो प्रश्न और कठिन हो जाता है और हार्ड हो जाता है। सभी बच्चों के बस की बात नहीं होती जो इस तरीके के प्रश्न कर लें, कुछ बच्चे कर लेते हैं, कुछ नहीं कर पाते। ठीक है, देखिए मेरे पास नौ दे रखा है सत्ताईस, मुझे सीधा सीधा मालूम है कि नौ मेरा तीन का स्क्वायर होता है, सत्ताईस मेरा तीन का क्यूब होता है, मुझे सीधा सीधा ये बात मालूम है। तो यहाँ पर भी जो संख्या बनेगी वो स्क्वायर और क्यूब में बनेगी। भाई पहली संख्या स्क्वायर में है, दूसरी संख्या क्यूब में है। एक बात समान है कि दोनों संख्या का जो बेस है वो समान है, यहाँ पर भी तीन, यहाँ पर भी तीन। तो यहाँ पर जो स्क्वायर और क्यूब होगा, पहली संख्या का स्क्वायर दूसरी का क्यूब, जिस संख्या का स्क्वायर होगा उसी संख्या का क्यूब होगा, क्योंकि यहाँ पर जिस संख्या का स्क्वायर हो रहा है उसी का क्यूब हो रहा है। तो देख लेते हैं भाई क्या है, ठीक है, देख लेते हैं। अब पाँच किसी संख्या का स्क्वायर है भाई, तीन का स्क्वायर जैसे कि नौ होता है, तो पाँच की संख्या का स्क्वायर होता है, यहाँ पर रखने के लिए नहीं होता तो हटा दो भाई इसको। आठ की संख्या का स्क्वायर होता है, किसी का नहीं होता, हटा दो इसको। पंद्रह की संख्या को होता है, किसी संख्या का नहीं होता, हटा दो इसको। जब तीन ऑप्शन गलत तो चौथा अपने आप सही हो जाएगा। लेकिन इक्यासी किसी संख्या का स्क्वायर होता है कि नहीं होता, आप बोलेंगे सर नौ का स्क्वायर होता है इक्यासी, ठीक है। सात सौ उनतीस क्या होता है, सात सौ उनतीस नौ का क्यूब होता है, तो जिस संख्या का स्क्वायर आया उसी का क्यूब आ गया, आया गया नहीं आ गया, तो डी ऑप्शन आपके प्रश्न का सही आंसर। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है अठारह नौ इक्यासी तेईस आठ क्वेश्चन मार्क, यहां पर क्या आएगा ये बताना है। चौबीस सात तिरानवे, भाई ठीक है, प्रश्न में कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब देखिए हम क्या करें, जब मेरे पास यहाँ क्वेश्चन मार्क है तो मैं ये देखूंगा कि यहाँ पर तिरानवे कैसे आ गया, यहाँ पर अठारह इक्यासी कैसे आ गया, भाई यहाँ पर इक्यासी कैसे आया, यहाँ तिरानवे कैसे आया, उसी तरीके से तो पता चलेगा कि यहाँ पर कौन सी संख्या नहीं है। तो यहाँ पर इक्यासी कैसे आया कैसे पता चलेगा, इन दोनों से अठारह और नौ का मैं कुछ ऐसा करूँ कि इक्यासी बन जाए।
ठीक है, यही तो करूंगा कि अठारह और नौ का मैं कुछ ऐसा करूं कि इक्यासी बन जाए। तो मैं क्या कर सकता हूं, देखिए मैं दोनों को जोड़ लेता हूं, अठारह और नौ को जोड़ूंगा, अठारह और नौ को जोड़ूंगा कितना हो जाएगा भाई सत्ताईस। इक्यासी बनाने के लिए क्या करूं, तीन से गुना कर दूंगा तो इक्यासी मेरा बन जाएगा। पहले तो दोनों को जोड़ा, फिर तीन से गुना, यहां पर भी दोनों को जोड़ लूं भाई, तेईस और आठ कितना हो जाएगा इकतीस। यहाँ तीन से गुना तो मैं यहाँ भी तीन से कर दूं, इकतीस का गुना तीन से करूंगा तिरानवे हो जाएगा। यहाँ भी दोनों को जोड़ लूँ, चौबीस और सात कितना हो जाएगा इकतीस, यहाँ तीन से गुना, यहाँ तीन से गुना तो यहाँ भी तीन से गुना, इकतीस का गुना तीन से कितना हो जाएगा भाई, ये भी तिरानवे हो जाएगा। ये मेरा तिरानवे है, ये मेरा इक्यासी, और यहाँ पर भी कौन संख्या आई तिरानवे। तो आपके इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, पहला ही ऑप्शन हो जाएगा तिरानवे। बात समझ में आ गई। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका थ्री इंटू थ्री का सिमेट्री है और क्वेश्चन मार्क दे रखा है यहाँ पर। यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी ये आपको बताना है, ठीक है, कौन सी संख्या यहाँ पर आएगी। अब देखिए जब भी कॉर्नर पे क्वेश्चन मार्क हो जैसे कि यहाँ पर, तो प्रश्न को या तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, ऐसे सॉल्व करेंगे, ऐसे का मतलब इस तरीके से, ठीक है, क्षैतिज वाली रास्ता, या फिर प्रश्न को ऐसे सॉल्व करेंगे इस तरीके से, ठीक है, जब कॉर्नर पे क्वेश्चन मार्क है, कैसे भी कर लो आंसर आना चाहिए भाई आपको, ठीक है, आंसर आना चाहिए। अगर मैं प्रश्न को ऐसे सॉल्व करूँ यूँ करके, यूँ करके भी प्रश्न को सॉल्व करूँ ऐसे करके, तो मैं ये पता करूँगा कि यहाँ चार कैसे आया, यहाँ सात कैसे आया, उसी तरीके से पता चलेगा ये संख्या कैसे आई। तो कैसे करूँ भाई, मैं क्या करूँ, इन दोनों संख्याओं को जोड़ लूँ आपस में, तीन को और पाँच को, आठ हो जाएगा दोनों को जोड़ने पर, और दोनों को जोड़ के मैं दो से डिवाइड कर दूँ, कितनी बार में जाएगा भाई, चार बार में जाएगा, चार मिल गया मुझे। अब यहाँ पर भी वही करूँ, दोनों को जोड़ लूँ, आठ और छः चौदह, यहाँ पर जोड़ के दो से डिवाइड किया, यहाँ भी दो जोड़ के दो से डिवाइड कर दूँ, सात बार में जाएगा, सात मुझे दिया गया है, बिल्कुल सही। यहाँ पर भी जोड़ दो, आठ और चार बारह, जोड़ के दो से डिवाइड, दो से डिवाइड, यहाँ भी दो से डिवाइड करो, दो से बारह जाएगा छः बार में, ये आपका आंसर आ गया पहला ऑप्शन। उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा, किसी को कोई परेशानी होगी। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।